इस वीडियो में आपको एक महत्वपूर्ण सूचना देनी है। अब जब आप अपना प्रेरणा आधार DBT ऐप ऑन करेंगे तो आपको स्क्रीन पर एक अलर्ट का मैसेज दिखेगा। यहाँ पर मैसेज लिखा है कि new version available, do you want to update, कि नया वर्जन अवेलेबल है, क्या आप इसे अपडेट करना चाहेंगे। तो आप देख सकते हैं कि अभी तक जो आपका ऐप का वर्जन था वो था 22 वर्जन, लेकिन जब आप इस ऐप को अपडेट कर देंगे तो जो आपका प्रेरणा आधार DBT ऐप है वो 23 वर्जन में अपडेट हो जाएगा। इसके लिए आपको करना क्या होगा और आपको इस अपडेटेड वर्जन में क्या फैसिलिटी मिलने वाली है, चलिए इस ऐप को अपडेट कर देते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं। तो हम यहाँ पर जो अपडेट का ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपडेट पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर प्ले स्टोर का ऑप्शन दिखेगा, आपको प्ले स्टोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये ऐप आपको प्ले स्टोर पर शो होने लगेगा। यहाँ पर आपको एक अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, आपको अपडेट पे क्लिक करना है। थोड़ी देर में ये जो ऐप है वो प्ले स्टोर में अपडेट हो जाएगा। ऐप अपडेट होने के बाद आपको यहाँ पर ओपन का ऑप्शन दिखेगा, आपको ओपन पे क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं आपका प्रेरणा आधार DBT ऐप 23 वर्जन में अपडेट हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पर जो DBT का ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करेंगे। DBT वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही आप क्लास अलॉटमेंट वाले पेज पे पहुंच जाएंगे। मैं यहीं पर आपको बताना चाहूँगा कि देखिए मैंने कक्षा चार का जो अलॉटमेंट है वो अपने नाम से किया है और कक्षा चार में आपको यहाँ पर पचपन बच्चे दिख रहे होंगे। अब जो आगे अपडेटेड फॉर्म में आपको फैसिलिटी मिलने वाली है वो इसी से रिलेटेड है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे जो ग्रीन स्ट्रिप पे नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है, आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। अब आपके सामने जो नेक्स्ट पेज आएगा उसमें आपको याद होगा जो ऐप का 22 वर्जन था, इस जगह पर जहाँ पे लिखा है कि कुल नामांकित छात्र छात्राएं, यहाँ पर आपको आपके विद्यालय के सभी बच्चों की संख्या दिखाई देती थी। और इसके नीचे जो फोल्डर बना है अभिभावकों ऑब्लिक माता पिता का डाटा भरें और प्रमाणित करें, इसमें भी आपको आपके विद्यालय के सभी बच्चों की संख्या दिखती थी और उनकी डिटेल भी दिखती थी। आप जब एक एक करके बच्चों का डीबीटी करते थे तो उनकी संख्या कम होती जाती थी और जो संख्या कम होती थी वो यहाँ पर प्रमाणित छात्र में दिखाई देते थे। लेकिन अब क्या है, जो 23 अपडेटेड वर्जन है उसमें आपने जिस कक्षा का आवंटन अपने नाम से किया है केवल उन्हीं छात्रों की संख्या आपको यहाँ पर कुल नामांकित छात्र छात्राओं में दिखाई देगी। देखिए जो पिछला वर्जन था यानी कि 22 वर्जन था उसमें आपको आपके विद्यालय के जितने टोटल बच्चे होते थे उनकी संख्या यहाँ पर दिखती थी और इस फोल्डर में भी पूरी संख्या दिखाई देती थी। तो जब आप इस फोल्डर पे क्लिक करते थे तो अगर आपने अपना आवंटन कक्षा पाँच में किया था तो आपको पूरी स्क्रीन को स्क्रॉल करना होता था और जब कक्षा पाँच के बच्चे आते थे तब आप उनका डीबीटी करते थे। प्रत्येक बच्चे के लिए आपको पूरी स्क्रीन स्क्रॉल करनी होती थी। लेकिन ये जो अपडेटेड वर्जन है इसमें केवल आपको आपकी कक्षा के बच्चे दिखाई देंगे। अब जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभिभावकों माता पिता का डाटा भरे और प्रमाणित करें में आपको 24 संख्या दिख रही है और जो बाकी 31 बच्चे हैं उनकी डीबीटी हो चुकी है और वो यहाँ पर प्रमाणित छात्र में आपको दिख रहे होंगे।
इसका मतलब आपने पिछले वाले वर्जन में यानी कि 22 वर्जन में जितने बच्चों की डीबीटी कर दी थी वो इस वर्जन में भी आपको प्रमाणित छात्र में दिखाई देंगे। ऐसा नहीं है कि आपको फिर से उनकी डीबीटी करनी होगी। अब यहाँ पर शेष 24 बच्चे बचे हैं, केवल हमें इन्हीं की डीबीटी करनी है। डीबीटी करने का तरीका वही है जो आप पहले से जानते हैं। तो हम आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से जो अपडेटेड वर्जन है प्रेरणा आधार DBT ऐप का, उसे आप अपडेट कैसे करेंगे और उस अपडेटेड वर्जन में आपको क्या सुविधा दी गई है के बारे में जो जानकारी आपको दी गई वो आप अच्छे ढंग से समझ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि विभाग से संबंधित जो और भी महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।